अगो दोस्तों मैं दिनेश्वर महराज टोने टोटके में आज आप सब का स्वावत करता हूँ जैसे आपने एक वीडियो को देखा और किया सनी दोस्त के बारे में बताया था मैंने और उस वीडियो में मेरे हिसाफ से काफी लोगों ने किया करने के बाद थोड़ा सब कुछ लोगों को ऐसा लगता ना बहुत मेहनत लगता है मेहनत समझते हैं आप भाईया सनी दोस है तो मेहनत तो लगेगा अब आप बोलते हो कि कुछ इजी टोटका और बताये सनी जी के लिए देखो आप कोई भी कारे करने जाओगे ना तो उसमें कुछ ना कुछ लगता है पैस और समझें पर लगेगा जरूर अब आप सोचेंगे कि माराज जब दिखो जब लगने वाली बाते करते हैं दोस्थ आपके उपर है तो आप अपने तरिये से निकालेंगे आप सुक्रवार के दिन की बात हैं सुक्रवार रात में सनी देव का एक चांदी का शिक्का लेना है आपकी जितनी कफिशीटी हो पचास रुपे की लेनी है सो रुपे की लेनी है सनी जी का लेना है शिक्का आप इतना ध्यान देखना सनी जी का जो चांदी का शिक्का लेंगे आपका जो माथा होता यह जो अभी मैं आपको अपना सर मोड के दिखा देता हूँ, यह point जो होता है, यह point, किसी कपड़े में उसे करके आपको यहां रुके आपको सीधा सोना है, करवट नहीं लेना है आपको, आपको सीधा सोना है, और कुछ तेंग, सनीजी का ही ख्याल रहेगा आपके mind में, कि यह जो टुटका कर रहा हूं इसके माधियम से आप अपने आपको सांध कर लेंगे और मेरे रोजी रोज़गार वो मेरे लाइफ को आप उजवल करेंगे ताकि मैं कुछ अच्छा कारी करूँ और अपने फैमली का हमेशा भ्यान दो बेटी है मा है बहन है बाप है भाई है इनका में जिम्मेदारी निवा सको आप वो सोच के आपको सोना है सूरी ओदर से पहले आपको उठना भी है नहाना नहीं है आपको सूरी ओदर से पहले आपको उठना है और वो वहाँ पहे है थोड़ा सब गमचा अगर बान लुआ या टोपी लगा लुआ सिक्का आपको खोलना नहीं है आपको आपको सुबह सुर्योध से पहले उठना है समसान भूमी में जाना है समसान के अंदर जाना है समसान के अंदर जाने के बाद आप उस कपड़े को खोलोगे सिक्का आपके पीछे साइड में गिर जाएगा आप वहां से रिटन अपने घर के लिए आ जाओगी आप मुड़के सिक्का गिरा का यह टोटका है ऐसा आपने कर लिया तो आपको मैं 100 प्रेशिंट बता रहा हूं कि आपका सरी दोस्त आपका ठीक हो जाएगा जो पंडित महाशरे पूजा पाट कराने से नहीं ठीक कर पाते हैं यह आपका छोड़ा सा टोटका ठीक कर लेगा और यह वीडिय को दिखाएं ताकि वह भी अपने गिरफ को सांद कर सके और यह वीडियो प्रशंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक करें कमेंट करें सब्सक्राइब करें थैंक्यू सो मच जै भैरो